एक करोड़ बारह लाख रुपए की लागत से ये पिछले साल बन करके तैयार हो गया था। इस्लामपुर नगर परिषद में एक साल पहले बन करके तैयार हो गया, तो आखिरकार अभी तक इसका उद्घाटन क्यों नहीं हुआ है? क्या 2025 और 2024 के इलेक्शन का इंतजार कर रहे हैं? अशोक सम्राट भवन के आगे पीछे आप जहां भी जाइएगा तो आपको दारू की जो बोतलें हैं वो बहुत आसानी से मिल जाएगा। कि इसमें आग लगा दिया गया है। अब आग किसने लगाया है, क्यों लगाया है, ये हमको नहीं पता है। एगो साहब है, न खाता न बही, और जो वो बोलेंगे वही सही और वही वाला काम। नमस्कार, प्रणाम, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं Nalanda dastak. अभी हम मौजूद हैं नीतीश कुमार के गृह जिला नालंदा के इस्लामपुर नगर परिषद में, और ये इस्लामपुर नगर परिषद का पशु हाट है। आप हमारे कैमरे के पीछे देख रहे होंगे बहुत बड़ा ग्राउंड है और यहाँ पे पशु मेला लगता है। और पीछे में नगर परिषद का जो कूड़ा कचरा आता है वो वहाँ पे संग्रहित होता है और फिर उसको क्या बोलते हैं कि डंपिंग किया जाता है नगर परिषद के सबसे पश्चिम साइड में, आ, बोल सकते हैं कि हॉस्पिटल के बगल में। और हमारे जो जस्ट पीछे इस बिल्डिंग के आगे हम खड़ा होकर के क्या बोल रहे हैं ये हम आपको बताने वाले हैं। हमारे पीछे आपको साफ शब्दों में दिख रहा होगा Samrat Ashok Bhawan नगर परिषद इस्लामपुर नालंदा अस्सी तेरह जीरो तीन वार्ड नंबर एक। मतलब कि अभी हम जहाँ पे मौजूद हैं ये वार्ड नंबर एक है और ये इस्लामपुर नगर परिषद का वार्ड नंबर एक है। ये जो इतना बड़का को आप बिल्डिंग देख रहे हैं ये कोई आम बिल्डिंग नहीं है, बहुत खास बिल्डिंग है और ये आम जनता के लिए बनाया गया था। पिछले साल क्या बोलते हैं कि इसका कार्य समाप्ति हो गया था। एक करोड़ बारह लाख अड़तीस हजार कुछ रुपया इसका पूरा लागत है बनने में। अब इस नगर परिषद में इसको बनाया गया है। अब इसको क्यों बनाया गया है, किस उद्देश्य से बनाया गया है, ये आप लोग सोच रहे होंगे। तो हम एक एक टॉपिक पे और एक एक मुद्दे पे बात करेंगे और उसके बाद आप लोग बताइएगा कि आखिरकार हम जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो सही है या गलत है। और जो इस्लामपुर नगर परिषद में एक साल पहले बनकर के तैयार हो गया तो आखिरकार अभी तक इसका उद्घाटन क्यों नहीं हुआ है। यहाँ पे आइए हम आपको दिखाते हैं। योजना का नाम है नगर परिषद इस्लामपुर में Samrat Ashok Bhawan का निर्माण कार्य एका एकरारनामा की संख्या, यहाँ पे वो जो संख्या होता है वो लिखा हुआ है। और क्या बोलते हैं, एकरारनामा की राशि है एक करोड़ बारह लाख छत्तीस हजार आठ सौ इकतालीस रुपया और कार्य प्रारंभ की तिथि है अठारह एक दो हज़ार इक्कीस और कार्य समाप्ति की तिथि है सत्रह सात दो हज़ार बाईस। संवेदक का नाम है माँ वैष्णवी इंजीकॉन प्राइवेट लिमिटेड, कार्य एजेंसी कार्यपालक पदाधिकारी नगर परिषद इस्लामपुर। मतलब कि एक करोड़ बारह लाख रुपए की लागत से ये पिछले साल बन करके तैयार हो गया था।
और इसके जो ठेकेदार थे उनसे भी जब मैंने बात किया तो वो बताते हैं कि इसको हम लोग प्रशासन को जब दे, देने के लिए जाते हैं कागजात कि आप लोग एक्सेप्ट कीजिए कि हमने बना करके तैयार कर दिया है, तो वो सीधे मना कर देते हैं, बोलते हैं कि नहीं अभी नहीं लेंगे। अब क्यों नहीं लेंगे, इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसके पीछे का रहस्य क्या है, ये आज तक किसी को पता नहीं चला है। इसको बनाया इसलिए गया था कि इस्लामपुर नगर परिषद के कोई आम व्यक्ति के घर में शादी होगा, विवाह होगा, मरनी होगा, हरनी होगा, तो इस बिल्डिंग को कुछ रुपये में ले करके उनको क्या बोलते हैं कि एक दो दिनों के लिए मुहैया करवाई जाएगी। लेकिन अभी तक इसका उद्घाटन नहीं हुआ है। एक साल हो गया बन करके तैयार हो गया। हमको लग रहा है कि जब नीतीश कुमार जी 2025 में यहाँ पे वोट जब पड़ेगा विधानसभा का, उसके बाद इसका उद्घाटन करने आएंगे और उस समय इसको चुनावी मुद्दा बनाएंगे। लेकिन नीतीश कुमार जी क्या सोच रहे हैं इससे हमको मतलब नहीं है। लेकिन अभी इस्लामपुर नगर परिषद में नगर पार्षद के जो अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, उनका इलेक्शन हो रहा है और ये जिनके रीजन में बना है वो भी क्रेडिट ले रहे हैं और जिनके वार्ड में बना है वो भी क्रेडिट ले रहे हैं। और कहीं ना कहीं राज्य सरकार तो क्रेडिट ले ही रहे होंगे कि नीतीश कुमार के गृह जिला में एक सम्राट अशोक भवन बना है एक करोड़ से भी अधिक की लागत का। इसके पीछे का पूरा हम आपको स्ट्रक्चर दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या है। इसके अंदर जब आप जाइएगा, जब हम संवेदक से बात करें तो बता रहे थे कि इस्लामपुर में नगर परिषद में सम्राट अशोक भवन नहीं, एक स्वर्ग का निर्माण किए हैं। लेकिन ऐसा स्वर्ग आखिरकार खुलेगा कब, यह भी सवाल है। पीछे ये हम आपको दिखाते हैं, ये बहुत बड़ा और बहुत भव्य बिल्डिंग बना है। हमारे जस्ट पश्चिम साइड में अतासराय गांव है और चारों तरफ आप देख रहे होंगे तो पता चल रहा होगा कि वाकई में करोड़ों का लागत इसमें लगा है और करोड़ों के लागत से इसको बनवाया गया है। और इसको बनवाया गया था आम जनता के इस्तेमाल के लिए, लेकिन अभी तक इसका उद्घाटन नहीं हुआ है, सब कुछ हो जाने के बाद भी। अब हमको ये भी एक सवाल पैदा हो रहा है, जब हम यहाँ के जो बुद्धिजीवी लोग हैं उनसे वार्तालाप कर रहे थे कि पैसा और कमीशन के आड़ में फंसा हुआ है। अब कमीशन किसको चाहिए और किसके द्वारा चाहिए, ये कोई खुल करके बोलने के लिए तैयार नहीं है। एक साल बन करके इसको बने हुए हो गया और धीरे धीरे जो क्या बोलते हैं कि पाइप वगैरह है, जो ग्लास वगैरह है, जो शीशा वगैरह है, उसको तोड़ने का भी कार्य प्रारंभ हो गया। नीचे देखिए, इसमें आग लगा दिया गया है। अब आग किसने लगाया है, क्यों लगाया है, ये हमको नहीं पता है। ये एक पाइप है, इसमें भी अटैक किया गया, यहाँ तक इसको कबाड़ के ले भागने की कोशिश की गई, उसकी भी निशानी है। लेकिन यहाँ पे नगर परिषद के जो क्या बोलते हैं पदाधिकारी है, वो एक गार्ड तैनात नहीं कर सकते हैं। वो सफाई कर्मी क्या बोलते हैं कि नगर परिषद के जो बड़े बड़े आला अधिकारी हैं, उनके रिश्तेदार का नाम वहाँ पे मिल जाएगा आपको अगर जांच करवाया जाएगा तो। हम आपको बार बार बोलते हैं कि नगर परिषद कार्यालय में एगो साहब है, न खाता न बही, और जो वो बोलेंगे वही सही, और वही वाला काम यहाँ पे भी हो रहा है। ये देखिए, इधर भी शीशा टूटा हुआ है, फूटा हुआ है, कोई इसको देखने वाला नहीं है। हालांकि हम आपको बार बार बता रहे हैं कि एक साल पहले ये कार्य क्या बोलते हैं कि बन करके समाप्त हो गया था और इस्लामपुर नगर परिषद के सभी लोग कयास लगा रहे थे कि इस वर्ष जब हमारी बेटी की शादी होगी, जब इस वर्ष क्या बोलते हैं कि मेरे घर में किन्हीं का श्राद्ध क्रम होगा तो इस बिल्डिंग को नगर परिषद को बोल करके हम लोग यूज करेंगे। लेकिन हुआ क्या कि अभी तक ये उद्घाटन नहीं हुआ है। अंदर आइए, अंदर हम दिखाते हैं। हालांकि अभी ताला लगा हुआ है और कुछ दिन पहले यहाँ पे चोरी भी हो गया था और चोरी की भी शिकायत कार्यपालक पदाधिकारी को पता है और उसके बावजूद भी यहाँ पे गार्ड तैनात नहीं करवा रहे हैं। अब क्यों नहीं तैनात करवा रहे? जब हम लोग नगर परिषद के ऑफिस में जाते हैं तो ऐसे वो रिएक्ट करते हैं कि जैसे मान लो कि हम लोग आतंकवादी हैं। इतना भव्य इसको बनाया गया है और ऐसा बिल्डिंग और ऐसा क्या बोलते हैं कि मैरिज हॉल अगर कोई इस्लामपुर नगर में जा कर के खरीदेगा तो उसको 50 से साठ हज़ार रुपया क्या बोलते हैं कि किराया लग जाएगा और उतना देने के सक्षम नहीं है, उसीलिए इस Samrat Ashok Bhawan को बनाया गया था। यहाँ पे नगर परिषद के कुछ लोग भी हैं, कुछ इसी वार्ड के लोग हैं, हम उनसे ही वार्तालाप करेंगे कि आखिरकार इससे क्या इनको लाभ मिलने वाला है। चाचा जी, क्या नाम हुआ आपका?
पन्नालाल।
पन्ना लाल। एक बात बताइए चाचा, इतना बड़ा भव्य भवन बन गया है लेकिन अभी तक इसका उद्घाटन नहीं हुआ है, क्या कहिएगा?
नहीं हुआ। नहीं, अभी तक तो नहीं हुआ।
अभी तक नहीं हुआ है।
नहीं हुआ।
अच्छा, इसका उद्घाटन इसके क्यों बना था पता है आपको?
हाँ, अशोक सम्राट भवन बना था कि किसी को बहू बेटी को शादी ब्याह हो गए, इसलिए
सर हाँ, तो कम पैसा में उनको दिया जाएगा, तो इसका उद्घाटन नहीं हुआ है अभी तक।
कम पैसे में दिया जाएगा।
एक साल पहले बन करके तैयार हो गया था, आ, क्या बोलते हैं कि सवा करोड़ रुपए के लागत से बना था, एक करोड़ बारह लाख रुपए के लागत से बना था, लेकिन अभी तक इसका उद्घाटन नहीं हुआ है। जितना भी नेता है सब लोग क्रेडिट हालांकि ले रहे हैं कि हम बनवाए हैं, हम बन, इस्लामपुर को नगर परिषद हम बनवा दिए, इस्लामपुर में अशोक सम्राट भवन हम बना दिए, लेकिन इस्लामपुर में क्या कमियां हैं ये गिनवाने वाला कोई नहीं है। और ये सबसे बड़ा कमियां, आखिरकार एक साल पहले बन गया गुरुजी, बन गया साहब, तो इसका उद्घाटन क्या नहीं करवा रहे हैं? क्या 2025 और 2024 के इलेक्शन का इंतजार कर रहे हैं? और अगर इलेक्शन का इंतजार कर ही रहे हैं तो अच्छा से कीजिए। ये नगर परिषद के जस्ट सामने कलाली भी है, इधर आइए हम दिखाते हैं आपको। यहाँ पे शाम में ये इस्लामपुर है कैपिटल ऑफ क्राइम, नालंदा में सबसे ज़्यादा क्राइम अगर कहीं पे होता होगा तो इस्लामपुर में ही होता होगा। देखिए सोडा है, सोडा वाटर है, और हमारे हाथ में क्या है, दरुआ का नमूना हमको पता है। स्वाभाविक सी बात है कि तो अंग्रेजी मेरा थोड़ा कमजोर है, लेकिन अशोक सम्राट भवन के आगे पीछे आप जहाँ भी जाइएगा तो आपको दारू की जो बोतलें हैं वो बहुत आसानी से मिल जाएगा। आप इस्लामपुर नगर के बगल में एक गांव है इचोहोस, इचोहोस के बगल में तकिया पर एक मोहल्ला है, वहाँ पे डेली शराब निर्माण होता है, लेकिन पुलिस पुलिस प्रशासन के आंख पे पट्टी बंधा हुआ है। अंधा कानून फिल्म देख लीजिए, आपको पूरा क्रोनोलॉजी समझ में आ जाएगा। Samrat Ashok Bhawan का उद्घाटन का इंतजार जो है पूरे नगर परिषद के लोग कर रहे हैं, और खास करके वो लोग कर रहे हैं जो क्या बोलते हैं कि मध्यम परिवार के हैं, जो गरीब परिवार के हैं। वो लोग इंतजार कर रहे हैं कि अगर इसका उद्घाटन हो गया होता तो आज हम अपनी बेटी का शादी इसमें करवाते कम पैसा में दे करके, लेकिन नहीं, साहब को मंजूर नहीं है। साहब को आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाकी हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda dastak. धन्यवाद।